नमस्कार दोस्तों मैं विर कटारिया और आप देख रहे हैं कटारिया फैर अकैडमी यूट्यूब चैनल है आज हम बात करेंगे हार्ड सक्षन क्या होता है और सोट सक्षन क्या होता है जब भी हम fire fatting करते हैं तो fire fatting के दोरान हमारे जो fire की गाड़ी होती जो हमारा tender होता है उसके tank का पानी खतम हो जाता तो हमें कहीं से भी पानी की requirement होती तो किसी भी तलाब कुए से या जोड से हम पानी लेते हैं सक्षन करके तो वहाँ पे ये प्रिक्रिया होती है तो इसके ब वहाँ पे तो ऐसी problem आती निए वहाँ पे fire hydrants हमें available मिल जाते हैं बट यह ज्यादा तर गाओं और जंगलों की आग भुजाने में ज्यादा ये कठना या सामने आती है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चोटा सा request है अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्ली चैनल के सब्स्राइब कीजिए और बेल आइगन का बुटन जरूर दुबाए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज का हमारा चैप्टर रहेगा hard section औ यहां पर लिज़ देता हूं हाल ठीक है यह वाला कि सॉफ्ट कि सोब्सक्शन ठीक है तो हाड सक्षन में क्या होता है हाड सक्षन करते समय हम जो होज प्रियों करते हैं यह वह होज हाल रबर्ल कारवन फाइबर्स प्लास्टिक या बना ओता है और उसके अंदर कॉंडली ओमा तामबेगा तार गुजारा जाता है वह तार क्यों गुजारा जाता है जब हम सक्षन करते हैं तो पाम्प इतना वैक्यूम बना देता है कि अगर उसके अंदर तार नहीं होगा या होज कमजोर होगा तो वो जो होज वो चिपक जाएगा और वैक्यूम नहीं पड़ेगा और पांप पानी नहीं उठाएगा ठीक है तो इस पोजिशन में हम क्या करते हैं सबसे पहले हम पांप को चलाते हैं अगाड़ी कर पांप को चलाते हैं ठीक है और यहां पर यहां पर हमारा जो गाड़ी parking सोवर शीन में कर दड़न क्यूम्ड यह हमारा टर्मदर है उसके पीछे जो ईनलेट होता है यहां पर वो हाтора होगा जोड़ा ईता है जो कद सार्ण में कोबदो शीन मतार का बना होता है हो एक लाइगा एक लाइन है वाक्यूम के रियेट होगा कि उसको यह वह पॉरी वह तिया प्रिक्रिया होती है हो कभी डेटैल में बात करेंगे प्राइमिंग क्या होता है प्राइमिग कैसे का एव हुझ करेंगे सिर्ब इतना जाने प्रिक्रिया आप वही है यह हाड सक्षन हो ठीक है अब हम बात करेंगे शोक सक्षन के प्रिक्रिया में यहांपर कर रहे हैं यहां पर क्या होता है हम यह हमारा in late है यहां पर हमने होज हाड होज का प्रियोग किया था जो प्लास्टिक कुंडली नुमा तार है जो पाइप था हमने उसका प्रियोग किया था लेकिन शोक सक्षण में क्या गरते हम यहां पर सक्षण अडेप्टर लगा दे आपने आप लोगोंने सुनाओगा lives 6 तो यांपर हम या तो ओडेप्टर के माधिन हितके लगा लू अगर डारेक्टी लगता तो औरेक्टी लगा लो तो यहापर आपकोप्रेग्टींग है लगा लेना आफ कि क्या करते हूं दोसे माणया आपने फ़ॉर एक क्लाक्टिंग है का प्रियो हो किया हें ठीक है फोर बेश के फोर वे क्लेक्टिंग है अगा प्रियों कि हम 4 हाइडेंट से पानी दे गए और यहां पर यूंज यूज हो रहा है ना ये सक्षन होज नहीं है ये डिलीवरी हो जाग कॉन से वाला जिसे हम फायर फैटिंग करते हैं वो डिलीवरी क्योंकि यहां पे जो आउट लेट था या जो इनलेट था उसमें मेल कप्लिंग है त्रेसे त्रेसे टैमेम वाली और हमने यहां पे हाइडंग से पानी देगा है ठीक है तो यह जो प्रिक्रिया हो रही है यह शॉक सक्षन अब इसमें एक और एडिशनल जोडने कोसिश कई बार क्या होता कि हमारे टेंक का कई भी ली के बाइम आग्यानी तो हम क्या करते हैं इस पोजिशन में डार्ट फाइर फैटिंग भी बर देते हैं आप अपने जो फायर टेंडर का जो टेंक है का बाड़ी का टेंक है उसको ब्राइपास कर सकती है आप हएड्रेंड से ज फाइर गाड़ी के अंदर जितनी भी delivery है आप उससे भी fire batting कर सकती है लेकिन हमारे tender से जो pressure आ रहा है वो हमारे amplifier में directly hit कर रहा है उसको directly ठोक रहा है क्योंकि यहां से pressure कहां जा रहा है वो directly हमारे pump के amplifier पे जा रहा है और इसके amplifier पे वो धक्का मार रहा है उस पे चोट मार रहा है तो इस position में क्या होता है कि जो हमार amplifier है वो damage होने के chance बढ़ जाते है damage कम chance भी होता है लेकिन damage होने के chance होते जरूर है क्योंकि वहां पे force दिया जारा आप ओलोगे कि वो तो होगा नहीं कुछ लोग ऐसे भी होगे जिन्होंने किया होगा और यह मैंने भी practical किया है बट damage होने के chance होते जरूर है ठीक है तो यह जो मैंने पुरी परिक्रिया बताई ह है तो उमीद करता हूँ आप लोगों को समझा आ गया होगा एक बार दोबरा रिपीट कर देता हूँ हार सक्षन में सक्षन होज का प्रियोग किया जाता है और सोक्षन में फोरवे क्लेक्टिंग हैड लगागर के delivery होज से hidden का connection देगर के हम टैंक को बरते हैं या डारेक्ली फार फैटिंग करते हैं वो तो सब्सक्यों अतलः के बोस सारे लोगों को इसका डाउट था कुस लोग बोलते हैं कि सोक्षन में वो wykoruse करते हैं जो अपने कहतों में सक्षन कर ने के लिए प्रियो करती है और हार सक्षन का दुलावगस भी को पता है जो स्टैंडर्ड बोलता है वो बोलता है कि उसके जो हम होज यूज करते हैं उसके अंदर कुंखली नुमा ताम बेग अतार होने जरूरी है वो डेफिनिट होने ही चाहिए ठीक है और सोग सक्षन में हम डिलिवरी होज का प्रियो प्रियोटिटिंग करते हैं ठीक है तो इस पोजिस्टन में अगर टैंक आपका ठीक है तो टैंक भी मरेगा और फार्वाइटिंग भी होगी दोनों आप एक साथ हो सकते हैं और भी एडिशनल फोर्स लेने के लिए आपको हायडेंड का भी फोर्स मिलने साथ में आप पंक भी चला दो और डबल फोर्स भी लेगा ठीक है तो उमीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ गया होगा और फिर भी कुछ चीज रह गया है तो आप कमेंट करके मुझे पता सकते हैं एक यही वीडियो मैंने कल डाली तो उसमें कुछ रह गया था या कुछ खामिया मैंने उसको डिलीट करके यह डाला है तो आप इसको जरूर देखें तो जल्द मुझे के नेक्स्ट वीडियो के साथ जब तक जुड़े रहे हैं आपके अपने यूट्यूप चैनल पर जय हिंद जय भारत